नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Aam Aadmi Party जो है पहले दिल्ली, उसके बाद Punjab और अब Punjab में जीत के बाद जो है काफी कॉन्फिडेंस आ गया। उन्होंने हाल ही फिलहाल में Arvind Kejriwal ने कहा था कि Punjab में जब से Bhagwant Mann की सरकार बनी है तो उन्होंने दस दिन के अंदर ही भ्रष्टाचार खत्म कर दिया है। लेकिन अब जब Himachal Pradesh में उन्होंने रोड शो किया है तो इस दौरान भ्रष्टाचार को लेकर इन्होंने दिनों के जो है आंकड़ों में फिर से जो है उलटफेर करते नजर आए। पहले Punjab में कहा कि दस दिन में भ्रष्टाचार खत्म कर दिया और अब Himachal Pradesh में आके उसे बीस दिन का बता दिया और कहते हैं कि Bhagwant Mann ने बीस दिन में भ्रष्टाचार खत्म कर दिया। आखिर जो है Arvind Kejriwal का ये जो बयान है ये कितना कंट्राडिक्टरी बयान है और ये आखिर इस तरीके के बयान क्यों दे रहे हैं। और इस दौरान Bhagwant Mann ने भी बहुत कुछ जो है Himachal Pradesh की जनता से वो कहते नजर आए। क्या कुछ कहा इन्होंने, आइए जरा हम विस्तार से जान लेते हैं। बता दें कि Aam Aadmi Party दिल्ली और Punjab के बाद अब अन्य राज्यों पर अपनी पकड़ बनाने में जुट गई है और इसी कड़ी में पार्टी संयोजक Arvind Kejriwal जो है अपने कदम बढ़ा रहे हैं। पहले Gujrat और फिर अब Himachal Pradesh में Arvind Kejriwal की पार्टी की जो है वो जमीन मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसे में आज ही जो है उन्होंने हिमाचल के मंडी में Aam Aadmi Party ने तिरंगा यात्रा निकाली। इस यात्रा में Arvind Kejriwal ने भी हिस्सा लिया और इस मौके पर Arvind Kejriwal ने कहा कि Punjab की तरह अब Himachal Pradesh भी बदलाव चाहता है। इस दौरान Arvind Kejriwal के साथ Punjab के नए मुख्यमंत्री Bhagwant Mann भी मौजूद थे। उन्होंने भी इस मौके पर उन्होंने कहा कि राजनीति करने नहीं आती है, हमें देशभक्ति आती है। पहले दिल्ली के बाद में हमने बदलाव किया था और हम Punjab में कर रहे हैं और अब हिमाचल में भी बदलाव करना चाहते हैं। और इस दौरान Arvind Kejriwal ने वहां की जनता से एक मौका भी मांगा। उन्होंने दूसरे दलों को भी देख लिया है और आप अब हमें देखने की कोशिश करें, आप हमें भी एक मौका दें। रोड शो के दौरान Arvind Kejriwal ने Himachal Pradesh के लोगों से आपको मौका देने की अपील की। उन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली और Punjab में जो मॉडल है उसकी तरह Himachal Pradesh में भी विकास और लोगों के लिए सेवा के लिए उन्हें मौका मिलना चाहिए। Arvind Kejriwal जो Himachal Pradesh की जनता है उनसे कहते नजर आए कि Himachal Pradesh में भी वो बदलाव लाना चाहते हैं और अब वो वक्त आ गया है जब Himachal Pradesh में बदलाव आए। उन्होंने कहा यहाँ से भ्रष्टाचार को उखाड़ फेंकना है। केजरीवाल ने कहा कि पहले हमने दिल्ली में और फिर Punjab में भ्रष्टाचार मिटाया है और अब Himachal Pradesh में भी भ्रष्टाचार को जड़ से उखाड़ फेंकने का फैसला करने आए हैं। बता दें कि Himachal Pradesh में BJP और Congress के बीच मुकाबला है। यहाँ जो सीएम है जयराम ठाकुर, उनकी अगुवाई में BJP की सरकार है। Himachal Pradesh की अड़सठ सदस्यीय विधानसभा में BJP के तिरालीस, Congress के बाईस और सीआईएफ के एक और दो सदस्य निर्दलीय हैं। बता दें कि इससे पहले Aam Aadmi Party की ओर से Gujrat में भी तिरंगा यात्रा निकाली गई थी।
अहमदाबाद में भी निकाली गई थी और इस यात्रा में भी Arvind Kejriwal और साथ ही Bhagwant Mann शामिल हुए। इस दौरान आपको बताएं कि उन्होंने कई सारी बातें कही और उन्होंने ये भी कहा कि किस तरीके से Punjab में 20 दिनों में इन्होंने भ्रष्टाचार मिटा दिया है। अब बता दें आपको कि जो कई सारे नेता हैं उन्होंने पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था और रोड शो को जो है तकरीबन आधा जब रोड शो कंप्लीट हो गया तो Punjab के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann भी वहां के लोगों से बातचीत करते नजर आए। Bhagwant Mann ने कहा कि हिमाचल में आप लोगों से हम मिलने आए हैं, हमने सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा भीड़ होगी, पर यहाँ आकर हमें आप लोगों से जो है काफ़ी ज़्यादा मिलकर खुश हो रहा है। उन्होंने कहा कि अंग्रेज़ों ने यहाँ 200 साल की गुलामी झेली, उसके बाद भाजपा और Congress ने हमें पाँच पाँच साल तक लूटा और टुकड़ों में गुलामी दी। उन्होंने कहा कि अब पाँच साल बाद हम जानते थे कि हमारी बारी आएगी, इन्होंने लूटने के सिवा आपको कुछ नहीं दिया है। और मान ने कहा कि अब भगवान ने हमको झाड़ू देकर भेजा है राजनीति की सफाई करने के लिए। हम बार बार अपने आप को वोट दें, हम चाहते हैं कि आप इस बार हमें वोट दें और अच्छी शिक्षा, अच्छी सेहत, बिजली, पानी जैसी सुविधाएं आपके लिए हम दे सके। Punjab का रिजल्ट आने के बाद से ही हर तीसरे दिन हिमाचल में भाजपा और Congress के नेताओं का जो बयान है वो आता रहता है कि यहाँ तीसरी पार्टी नहीं आ सकती, लेकिन वही Aam Aadmi Party भी तीसरी पार्टी बनने की कोशिश लगातार कर रही है और जिस तरीके से वो रोड शो कर रहे हैं उसे देखते हुए Bhagwant Mann ने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि Punjab में आप लोगों की रिश्तेदारियां हैं, बीस दिन हुए हैं शपथ लिए, आप पूछ लेना कि वहां भ्रष्टाचार कैसे कम हुआ है। Aam Aadmi Party ने आम आदमी को विधानसभा और संसद में पहुंचाया है। वहीं इससे पहले Arvind Kejriwal ने भी जो है लोगों को संबोधित करते हुए ये बात कही थी कि Himachal Pradesh में आकर अच्छा लग रहा है, इतने शानदार तरीके से उनका जो है स्वागत किया गया है, उसके लिए उन्होंने शुक्रिया अदा किया। रोड शो में भारत का राष्ट्रीय ध्वज जो है तिरंगा सबसे ज्यादा नजर आया। वहां पर झाड़ू का तिरंगा नहीं बल्कि राष्ट्रीय तिरंगा लेकर लोग पहुंचे हुए थे। Aam Aadmi Party का झंडा भी लोगों के हाथ में मौजूद था, लेकिन उसकी संख्या काफी कम थी। वहीं Punjab के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann भी परछाई की तरह Arvind Kejriwal के साथ मौजूद नजर आए और इस दौरान बयानबाजी भी की। इसी दौरान उन्होंने भ्रष्टाचार को लेकर जो है अपनी टिप्पणी जो की उसमें 10 दिन का इजाफा कर दिया, जहां पर 10 दिन पहले उन्होंने कहा था कि हमने 10 दिन में सिर्फ भ्रष्टाचार खत्म कर दिया है, उसे उन्होंने बढ़ाकर 20 दिन कर दिया। जिसके बाद आपको बता दें कि जैसे यह स्टेटमेंट आया सामने, लोग उन्हें ट्रोल करते नजर आए। जनता जो है उनसे सवाल करती नजर आई कि Arvind Kejriwal कितना झूठ बोल सकते हैं। एक यूजर ने तो ये भी पूछ लिया कि भ्रष्टाचार खत्म करने में आपने 10 दिन की बात कही है और ये और दस दिन बाद आपने उसको बीस दिन बढ़ा दिया है। जितनी साल आपकी सरकार चलेगी, क्या उतने साल ही भ्रष्टाचार के दिन बढ़ते रहेंगे? वहीं दूसरे व्यक्ति का भी इसी तरीके से ट्वीट था, जिसमें उन्होंने Arvind Kejriwal और Bhagwant Mann दोनों पर सवाल खड़े किए और उन्होंने एक आंकड़ा भी दे दिया। कहा कि कभी इंटरव्यू में कहते हैं कि तीन करोड़ का कर्ज खत्म हो गया है, वही एक सप्ताह बाद दूसरे चैनल के इंटरव्यू में जाते हैं तो उसे चार करोड़ बढ़ा देते हैं। तो Punjab में उनकी सरकार आने से लोगों को सुविधाएं हो रही है या फिर उनकी मुश्किलें बढ़ रही है, ये सोचने वाली बात है। तो साफ तौर पर इस बयानबाजी के बाद से ही लगातार सवाल खड़े किए जा रहे हैं, Arvind Kejriwal पर भी खड़े किए जा रहे हैं, Bhagwant Mann पर भी खड़े किए जा रहे हैं। वहीं जहां पर भ्रष्टाचार खत्म करने की बात दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal कहते नजर आते हैं, वहीं पर ऐसे ऑफिसर्स का वो ट्रांसफर भी करते नजर आते हैं जो ऑफिसर सच में भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाते हैं, बालू माफिया जो है उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं और उनका ट्रांसफर जैसे ही Aam Aadmi Party आती है वो कर देती है। जहां पर ये कहते हैं कि भ्रष्टाचार हम खत्म कर रहे हैं, वहीं पर भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने वालों की आवाज बंद कर देते हैं या फिर उन्हें जो है उन्हें Punjab से हटा दिया जाता है। Aam Aadmi Party आने के बाद किस तरीके से विपक्षी दल के दो या तीन कार्यकर्ताओं को जो है बेरहमी से मारा गया, जिसे लेकर जांच बिठानी चाहिए, उसमें भी लगातार बयानबाजी की जा रही है और राजनीति की जा रही है, ये बात भी किसी से नहीं छुपी है। वैसे में सिर्फ यही नहीं, जो भ्रष्टाचार को लेकर बड़ी-बड़ी बातें और बड़े-बड़े वादे करते रहते हैं, ऐसे में Aam Aadmi Party की सरकार में जो नेता हैं सत्येंद्र जैन, जिन्हें कई सारे डिपार्टमेंट संभालने के लिए दिए गए हैं, कई सारी जो है जिम्मेदारियां दी गई है, पीडब्ल्यूडी की जिम्मेदारी है, जल की जिम्मेदारी है, कई सारी योजनाएं भी उनके सिर पर है, उनकी भी जो है उनके ऊपर भी ईडी की तरफ से कार्रवाई की गई, उनके परिवार की कई सारी जो प्रॉपर्टी है उससे जब्त की गई। इससे पहले आपको बताएं सत्येंद्र जैन को लेकर भी बड़ी बड़ी बयानबाजी की जाती थी। खुद अरविंद खुद Arvind Kejriwal ने कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात कही थी कि हमें जो है पता है कि जल्द जो है इनकी ये स्वास्थ्य मंत्री हैं और इनको गिरफ्तार कर सकती है, BJP इनके खिलाफ काम कर रही है, कुछ ऐसा बड़ा एक्शन देखने के लिए मिल सकता है। सत्येंद्र जैन ने भी कहा था ईडी आएगी तो हम उनका स्वागत करेंगे, क्योंकि वो हमेशा आती है, ढूंढ के जाती है, पर उन्हें कुछ नहीं मिलता है। लेकिन भ्रष्टाचार का खेल देखिए कि दिल्ली में रहते हुए इतने डिपार्टमेंट, इतनी जिम्मेदारी होते हुए भी ईडी के सिकंजे पर, ईडी के रडार पर वो पहुंच गए और उनके फैमिली की कई सारी प्रॉपर्टी जब्त कर दी गई। तो जो Arvind Kejriwal भ्रष्टाचार को लेकर बड़ी बड़ी बातें कहते हैं, जो Bhagwant Mann को कहते हैं कि दस दिन आने में ही उन्होंने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया, उनकी सरकार आज कितने सालों से दिल्ली में है और दिल्ली में उनके मंत्री भ्रष्टाचार में लिप्त है और कई सारे आंकड़ों में लेकर उनके ऊपर ईडी शिकंजा कसती नजर आ रही है। तो जो दिल्ली में इतने साल रहकर भ्रष्टाचार समाप्त नहीं कर, कर पाए, उनका कहना है कि वो Punjab में उन्होंने दस दिन के अंदर ही भ्रष्टाचार समाप्त कर दिया।
साथ ही आपको बता दें कि उन्होंने बड़े वादे किए थे, बिजली फ्री देने की बात कही थी, वो भी उन्होंने नहीं की। ड्रग माफियाओं में उन्होंने कहा था कि जैसे ही सरकार बनेगी एक हफ्ते के अंदर ड्रग माफियाओं पर नकेल कसी जाएगी, लेकिन आज तक ड्रग माफियाओं के ऊपर किसी तरीके की कोई कार्रवाई देखने के लिए नहीं मिली। लेकिन इसके बावजूद Arvind Kejriwal का कहना है कि पहले 10 और अब 20 दिनों में उन्होंने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया है। तो ऐसे में आपने ये मुद्दा बड़े ही विस्तार से जान लिया कि किस तरीके से Arvind Kejriwal पर लोग झूठ बोलने का आरोप लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि Arvind Kejriwal कितना ज्यादा रंग बदल सकते हैं, पहले 10 दिन में भ्रष्टाचार खत्म कर रहे थे और अब 20 दिन में भ्रष्टाचार खत्म करने की बात कर रहे हैं। ऐसे में आपने ये मुद्दा बड़े ही विस्तार से जान लिया और इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।